बारह जुलाई को अचानक हुई भारी बारिश के चलते सावनेर तहसील के केलवद थाना अंतर्गत पड़ने वाले नांदा छतरापुर के बीच बहने वाले बामधवाड़ा नाले के पुलिया पर बाढ़ में बही स्कॉर्पियो में सवार छह लोगों की मौत के हादसे का और वहां जारी राहत कार्यों का जायजा लेने क्षेत्र के विधायक और पूर्व मंत्री सुनील केदार और पूर्व जिला परिषद उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे आदि ने घटनास्थल पहुंचकर सर्वप्रथम मृतक परिवारों से मिलकर उन्हें सांत्वना देकर उनका ढांढस बांधकर सांत्वना दी। साथ ही घटना के बाद से ही घटनास्थल पर तैनात तहसीलदार प्रताप वाघमारे, nagpur जिला ग्रामीण के पुलिस अधीक्षक विजय कुमार मगर, बीडीओ दीपक गरुड़, केलवद थाने के थानेदार अमित अत्राम, पंचायत समिति सदस्य गोविंदा ठाकरे, राज्य आपदा प्रबंधन अधिकारी आदि से चर्चा कर बचाव कार्य का जायजा लेकर उनके द्वारा शव ढूँढने हेतु चलाए जा रहे युद्ध स्तरीय प्रयासों की सराहना की। मंत्री केदार के घटनास्थल पहुँचने से पूर्व ही एक मृतक का शव जुनेवानी तालाब के करीब के नर्सरी में तो दूसरा शव भी करीब ही पाए जाने की पुष्टि राज्य आपत्ति प्रबंधन टीम द्वारा कर शव निकालने की प्रक्रिया अंतिम चरण में होने और बचे एक शव को भी ढूँढने का प्रयास जारी होने की बात पुलिस अधीक्षक विजय कुमार मगर और सावनेर तहसीलदार प्रताप वाघमारे ने कही। वहीं कल प्राप्त हुए तीनों शवों का पोस्टमार्टम कर शवों के अंतिम संस्कार हेतु परिजनों को सौंपे गए। मंत्री केदार ने हादसाग्रस्त बामधवाड़ा पुलिया सहित बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों का दौरा कर बाढ़ से हुए जानमाल की होने के साथ ही खेती किसानों की भारी नुकसान पर चिंता जताते हुए उप विभागीय अधिकारी अतुल मेहत्रे, तहसीलदार प्रताप वाघमारे, बीडीओ दीपक गरुड़ आदि को बाढ़ से हुए नुकसान क्षेत्रों का दौरा कर शीघ्र सर्वेक्षण करने के दिशा निर्देश दिए। इस अवसर पर वरिष्ठ अधिवक्ता श्रीकांत पांडे, साहिबराव विरखरे, पत्रकार तेज सिंह सावजी, पूर्व नगर सेवक लक्ष्मीकांत दिवटे, हेटी सावंगी के सरपंच अशोक डबरे आदि प्रमुखता से उपस्थित थे। सावनेर से INBCN NEWS के लिए किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।